नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज एक सुंदर सुंदर फूलों वाला पौधा आप लोगों के सामने लेकर आया हूँ और आज मैं इसी फायदे के बारे में आप लोगों को बताऊंगा। दोस्तों, आज आप जो ये फूल देख रहे हो, मेरे ख्याल से आप पहली बार तो नहीं देख रहे हो, कई बार इस फूल को आप देखे होंगे। किसी के घर के आंगन में, गार्डन में, या फिर बाग बगीचों में, या फिर सड़क के किनारे, या फिर मंदिरों के आंगन में जरूर न जरूर देखे ही होंगे, इतना तो पक्का है। मगर क्या आप इस फूल के पत्तों के फायदे के बारे में जानते हैं? तो दोस्तों, अगर नहीं जानते हैं तो जान लीजिए, और इस पौधे को अगर नहीं पहचानते हो तो देखकर ठीक से पहचान लीजिए, ताकि यह पौधा आपको कहीं भी दिखाई दे तो आप इसे तुरंत पहचान सके और अपने तकलीफों में, रोगों में इसका इस्तेमाल कर सके, उपयोग कर सकें। दोस्तों, यह पौधा एक झाड़ी नुमा होता है, तीन फुट से लेकर पाँच फुट तक बड़ा से बड़ा होता है। इस पौधे के तीन प्रजाति होते हैं, तीनों प्रजाति के अलग-अलग फूल होते हैं और इस पौधे में हमेशा फूल खिलता रहता है और यह पौधा सदा हरा भरा रहता है, इसीलिए बहुत से लोग इसे सदाबहार फूल का पौधा कहते हैं, यानी सदाबहार फूल के नाम से जानते हैं। और इस पौधे की ज़्यादा देखभाल भी नहीं करना पड़ता है, यह पौधा कहीं-कहीं तो अपने आप ही उत्पन्न हो जाता है, पैदा हो जाता है बरसात के दिनों में, और बारहों महीना हरा भरा रहता है, इसलिए बहुत से लोग इसे बारहमासी पौधा के नाम से जानते हैं, यानी बारहमासी फूल का पौधा कहते हैं। दोस्तों, इसके फूल गोल गोल बहुत प्यारे प्यारे दिखाई देते हैं, सुंदर दिखाई देते हैं। और दोस्तों, फूल में चार पंखुड़ियाँ होते हैं, बहुत ही सुंदर दिखाई देते हैं, इसलिए इसके सुंदरता को देखते हुए बहुत से लोग इसे नयन तारा के नाम से जानते हैं, क्योंकि यह तारा के जैसा, सितारा के जैसा भी दिखाई देता है। और कुछ लोग इसे सदा पुष्पा कहते हैं, सदा पुष्पी कहते हैं, सदा सुहागनी कहते हैं, सदा सुहागन कहते हैं। इस तरह से अलग-अलग भाषाओं में इसे अलग-अलग नाम से जाना जाता है, यानी जितनी भाषाएं उतने सारे इसके नाम। लेकिन दोस्तों, यह पौधा हमारे जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आयुर्वेदिक दुनिया में इस पौधे का भी बड़ा नाम है। यह एक नामचीन पौधा है, इसके अंदर बहुत सारे आयुर्वेदिक औषधि गुण समाये हुए हैं। लेकिन जो लोग इसके गुण धर्म, इसके फायदे के बारे में जानते हैं, वही इसे इस्तेमाल करते हैं, उपयोग करते हैं। और जो लोग इसके बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं तो वह लोग क्या इसका उपयोग करें, क्या इस्तेमाल करेंगे। लेकिन दोस्तों, आज जब मैं आपको इस सदाबहार पौधे के बारे में बताऊंगा कि यह हमारे शरीर के लिए कितना फायदेमंद है, तो आप इस पौधे को अपने घर में किसी गमले में ज़रूर लगाएंगे। ऐसे तो इसके सुहाने सुहाने सुंदर सुंदर फूल देखकर हर कोई अपने घर आंगन में लगाया ही होगा, और जो लोग इस पौधे को एक बार देखते हैं तो अपने घर आंगन में ले जाकर लगा ही लेते हैं।
एक तरह से यह मनमोहक पौधा है, देखने वाले का मन मोह लेता है। दोस्तों, इसमें फली भी लगते हैं, एक इंच से लेकर दो इंच तक लंबे होते हैं, पतले होते हैं। जिस तरह से सरसों की फलियाँ होते हैं गोल गोल, उसी तरह से इसमें भी फली होते हैं। वह फली अभी लगा हुआ नहीं है, इसलिए मैं आपको नहीं दिखा पा रहा हूँ। और उस फली के अंदर छोटे छोटे सरसों के दाने के बराबर बीज भी होते हैं काले काले। तो दोस्तों, अगर इस पौधे को आप अपने घर आंगन में लगाना चाहते हैं तो मात्र इसके डंठल को तोड़कर ले जाइए, मिट्टी में गाड़ दीजिए, लगा दीजिए, हो जाता है। इसके बीज की भी जरूरत नहीं आपको पड़ेगा। तो चलो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप इस पौधे को पहचान चुके होंगे। तो आओ चलो अब सदाबहार के आयुर्वेदिक फायदों के बारे में जाना जाए कि यह हमारे शरीर के लिए कितना फायदेमंद है और हम इस पौधे से किन किन बीमारियों को नष्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला फायदा मैं उन्हें बताऊंगा जो डायबिटीज शुगर से बहुत परेशान हैं, हर दिन दवाई खाते हैं और दवाई खा खा के तंग हो चुके हैं, परेशान हो चुके हैं, दवा खा खा के कमज़ोर होते हुए जा रहे हैं, बॉडी की स्टेमिना घटते जा रहा है, दिल कमज़ोर होते जा रहा है, गुर्दा कमज़ोर होते जा रहा है, पाचन क्रिया बिगड़ रहा है, खाया पिया खाना हजम नहीं होता है, क्या खाएं क्या न खाएं हमेशा वह सोचता ही रहता है। तो दोस्तों, शुगर डायबिटीज़ वाले रोगियों के लिए यह बहुत अच्छा दवा है, एक तरह से ईश्वर का वरदान है। यहाँ तक कि अगर आप लगातार रेगुलर इस पौधे, इस फूल का इस्तेमाल करते हैं तो अगर आप इंसुलिन का इंजेक्शन लेते हैं तो वह इंजेक्शन भी धीरे धीरे छूट जाएगा। यह इतना अचूक रामबाण औषधि है डायबिटीज शुगर वालों के लिए। लेकिन जो लोग इसका रेगुलर इस्तेमाल करेंगे, महीना दो महीना, देखिए दोस्तों, अलग अलग शरीर का अलग अलग तासीर होता है और अलग अलग वजन भी होता है और बॉडी के हिसाब से अलग अलग खुराक भी होता है। जैसे मान लीजिए कोई दो रोटी खाता है तो कोई पांच रोटी खाता है, अब कोई आधी रोटी ही खाता है। जिसका पेट जितने रोटी में भर जाए तो समझो वह भूखा नहीं रहता है। उसी तरीके से इस पौधे, इस फूल का भी इस्तेमाल करना एक डोज, एक मात्रा होता है। वह मात्रा आपको तय करना पड़ेगा कि कितना पत्ती खाने के बाद आपको फ़ायदा महसूस होता है, कितना फूल खाने के बाद आपको फ़ायदा महसूस होता है, क्योंकि इस बात को रोगी खुद आजमा सकता है, जान सकता है कि उसे फ़ायदा हुआ कि नहीं हुआ। जिस तरह से आप एक एलोपैथिक मेडिसिन बुखार उतारने वाला खाते हैं, 500 सौ एम जी पैरासीटामोल, और आपका बुखार उतर जाता है तो आप ही नहीं जानते हैं कि मेरा बुखार उतर रहा है या फिर मेरा दर्द जा रहा है। ठीक उसी तरीके से अगर आप इस फूल, इस पत्ते का सेवन करेंगे, इस्तेमाल करेंगे तो आपको खुद पता चलने लगेगा कि मेरा डायबिटीज़ कम हो रहा है, नॉर्मल हो रहा है।
लेकिन फिर भी मैं इस पत्ते का, इस फूल का मात्रा आपको बता दे रहा हूँ। नॉर्मल मात्रा यह है कि चार से लेकर पाँच पत्तों का सेवन प्रतिदिन सुबह सुबह बासी मुँह चबा चबा कर खाया जाए और एक गिलास पानी पिया जाए तो डायबिटीज़ शुगर में फ़ायदा होता है। बीमारी के हिसाब से आप डोज घटा बढ़ा भी सकते हैं। पत्तों का अंक कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, फूल का अंक भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। यह एक वनस्पति है। इसके अंदर किसी भी तरीके कोई हानि प्रभाव नहीं है। हाँ लेकिन इतना ज़रूर ख्याल रखना कि पत्ते साफ़ सुथरा हो, किसी भी तरीके कचरा ना हो। और जहाँ से आप पत्ते तोड़ रहे हैं, वह जगह भी अच्छा हो, साफ़ सुथरा जगह हो, किसी भी तरीके गंदगी ना हो। इसके बाद भी आप पत्तों को घर में लाकर ठीक से पानी में धोकर साफ़ कर लीजिए। तब उस पत्ते को आप सेवन कीजिए, चबाइए, खाइए। डायरेक्ट पेड़ से तोड़कर ही मत खा लीजिएगा। अब अगर इसे कोई चबा चबा कर नहीं खाना चाह रहा है तो आप इस पत्तों को पीस कर, फूल को पीस कर, पेस्ट बनाकर, चटनी बनाकर, पानी डालकर, गिलास में शरबत बनाकर पी भी सकते हैं घोलकर। दोस्तों, यह सदाबहार के फूल पत्ता डायबिटीज़ शुगर वालों को तो फ़ायदा करता ही करता है। ब्लड प्रेशर रोगियों के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। अगर किसी का बीपी हमेशा हाई रहता हो, ब्लड प्रेशर का रोगी हो, वह भी तो हमेशा ही मेडिसिन यूज़ करता रहता है, हर दिन उसे भी दवा खाना पड़ता है। शुगर की तरह बीपी वाले भी दवा से तंग आ जाते हैं तो वह बीपी वाले भी इस सदाबहार के फूल पत्ते सुबह खाली पेट करीबन पाँच छः पत्ते लेकर चबाएँ या उससे कम पत्तों में शुरुआत करें, तीन चार पत्तों का सेवन करें, शुरू शुरू में देखें कितना फ़ायदा होता है। उसके बाद आप पत्तों को बढ़ा भी सकते हैं, घटा भी सकते हैं, आपके ऊपर है, आपको खुद मालूम पड़ने लगेगा खाने के बाद। दोस्तों, यह सदाबहार का पत्ता खून को फ़िल्टर करता है, साफ़ करता है, खून के अंदर विषैले पदार्थ को निकाल कर पेशाब के रास्ते से बाहर कर देता है। यह सदाबहार का फूल पत्ता त्वचा रोगों के लिए भी काफ़ी अच्छा माना जाता है, फ़ायदेमंद माना जाता है। अगर किसी को दांत, खाज, खुजली हो या फिर एक्जिमा हो या फिर दिनाय हो तो ऐसे रोगी भी इसके पत्तों को पीस कर पेस्ट बनाकर त्वचा के ऊपर लेप करते हैं तो उन्हें फ़ायदा होगा। दोस्तों, इस पेड़ के पूरे पूरे पाँचों अंग को निकाल कर जिसे पाचक कहते हैं, आप सुखाकर पीसकर पाउडर बनाकर डब्बे में भी रख सकते हैं। इसका तीन ग्राम चूर्ण का इस्तेमाल किया जाता है बहुत सारे रोगों में, वो भी मैं आपको बताऊंगा। पहले इसके हरे हरे ताजे ताजे सेवन के बारे में बता रहा हूँ, ध्यानपूर्वक सुनते जाइए। दोस्तों, यह सदाबहार का पत्ता और फूल पाचन क्रिया को भी मज़बूत करता है, पेट के अंदर एसिडिटी गैस को होने से रोकता है। दोस्तों, यह सदाबहार के पत्तों का रस फोड़ा फुंसी घाव को भी ठीक करने का काम करता है।
अगर किसी को घाव हो, फोड़ा फुंसी हो तो इस सदाबहार के पत्तों को पीसकर, नीम के पत्ते कुछ हिस्से डालकर पेस्ट बनाकर आप उस फोड़ा फुंसी के ऊपर लेप कर दीजिए तो वह फोड़ा फुंसी सूखने लगता है, ठीक हो जाता है कुछ दिनों के अंदर। दोस्तों, यह हरे हरे ताजे ताजे सदाबहार के पत्तों से आप चेहरा भी चमका सकते हैं, चेहरे में होने वाले दाने, फोड़े, फुंसी और पिंपल्स को भी गायब कर सकते हैं। आपको करना क्या है, इस ताजे ताजे सदाबहार के पत्तों को तोड़कर पीसकर चटनी बना लीजिए और उस चटनी में करीबन आधा नींबू का रस मिला लीजिए और आधा चम्मच फिटकरी का पाउडर मिलाकर चेहरे पे आप मसाज कीजिए, लेप कीजिए और 15-20 मिनट तक छोड़ दीजिए। उसके बाद आप ठंडे पानी चेहरे को धो लीजिए। यह उपाय कुछ दिनों तक कीजिए, आपके चेहरे पे चमक आएगा, चेहरे का मैल कट जाएगा, चेहरा चमकने लगेगा, बुढ़ापा में भी आप जवान दिखाई देंगे। दोस्तों, इस सदाबहार के डंठल को चबाने से मुंह के छाले दूर होते हैं और दांतों के रोग पैरिया या दांतों से खून मवाद आता हो तो वह भी आना रुक जाता है। दोस्तों, सदाबहार के फूल का रस और बादाम के तेल दोनों को मिलाकर बालों के जड़ में लगाने से बाल का जड़ मजबूत होता है और बाल चमकीले होते हैं। दोस्तों, सदाबहार के पत्ते और फूलों का रस निकालकर शरीफा के तेल में डालकर बालों के जड़ में रगड़ने से बालों के अंदर होने वाले डेंड्रफ, रूसी और जुआं खत्म हो जाते हैं। दोस्तों, इस सदाबहार की जड़ के रस 10 एम एल और जामुन के छाल का रस 40 एम एल दोनों को मिलाकर पीने से पेटों के रोग दूर होते हैं, जैसे अतिसार रोग हो या पेचिश रोग हो या पेट में मरोड़ मारता हो, खूनी दस्त होता हो। इन सब पेट के रोग में आप 10 एम एल सदाबहार की जड़ का रस और 40 एम एल जामुन के छाल का रस दोनों को मिलाकर सेवन करना है दिन में दो बार, तो फायदा होगा। दोस्तों, इस सदाबहार पत्तों का रस और मक्खन दोनों को मिलाकर चेहरे में रगड़ने से चेहरे का रूखापन दूर होता है। और अगर आपको मक्खन नहीं मिलता है तो आप शहद में भी मिलाकर चेहरे पे मसाज कर सकते हैं, इससे भी चेहरे का रूखापन दूर होगा और चेहरे में चमक पैदा होगा। दोस्तों, दिल की ताकत को भी बढ़ा सकते हैं आप इस सदाबहार के जड़ के छाल के पाउडर से। आप इसके जड़ के छाल के पाउडर ले लीजिए करीबन तीन ग्राम और तीन ग्राम ले लीजिए अर्जुन के छाल के पाउडर। पचास एम एल पानी में डालकर उसे दो बार उबालिए, यानी पच्चीस एम एल पानी जला दीजिए और पच्चीस एम एल पानी को बचा लीजिए। फिर गरम गरम गुनगुने दूध में, सौ एम एल दूध में वो पच्चीस एम एल बचा हुआ काढ़ा डालकर घुमाकर पी जाइए, इससे आपका दिल मजबूत होगा। अगर जरा जरा से बातों में आप घबराने लगते हैं, दिल आपका कमज़ोर है, तो पाँच ग्राम अर्जुन के छाल और तीन ग्राम इस सदाबहार के जड़ के छाल को मिक्स करके आप डायरेक्ट भी बिना पकाए दूध में डालकर सेवन कर सकते हैं। यह दूसरा उपाय है।
तो दोस्तों, इस तरह से यह एक बहुत ही अच्छा आयुर्वेदिक जड़ी बूटी पौधा है, जो लोग नहीं जानते हैं, जान लें और इसे पहचान लें। तो चलो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण जानकारी हम यही समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी लाभदायक हो, फ़ायदेमंद हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.